Good morning friends, I am guru jee. जैसा कि जानते हैं दोस्तों, ये मेरा पार्ट टू है। तो दोस्तों प्लीज़ आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों। तो आइए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन, और बेल आइकन की घंटी दबाएं ताकि मेरा जो भी लेटेस्ट वीडियो हो आपके पास तुरंत पहुंचे। तो दोस्तों देखते हैं, आज ये मेरा पार्ट टू है। तो दोस्तों देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन, राज्यपाल अपने पद पर कब तक रह सकता है? तो पाँच वर्षों तक। राज्यपाल अपने पद पर कितने दिनों तक रह सकता है? तो पाँच वर्षों तक। जो और ऑप्शन है उसको देखते हैं। राष्ट्रपति की मर्जी तक, ये भी है सही है। राष्ट्रपति जब तक चाहेगा बीच में राज्यपाल को हटा सकता है, लेकिन राष्ट्रपति के बारे में और कुछ जानते हैं। तो राष्ट्रपति की ये किस अनुच्छेद में भारत का एक राष्ट्रपति होगा? तो अनुच्छेद 52, भारत का एक राष्ट्रपति होगा अनुच्छेद 52। प्रधानमंत्री दिया है, प्रधानमंत्री अनुच्छेद पचहत्तर से पचहत्तर, अनुच्छेद पचहत्तर से नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति। दोस्तों देखते हैं आज का दूसरा क्वेश्चन, राज्यसभा के कितने सदस्य राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत करता है? राज्यसभा में कितने सदस्य राष्ट्रपति मनोनीत करता है? तो राज्यसभा में कितना हो जाएगा आपका? बारह का हो जाएगा, चार नंबर, बारह, बारह सदस्यों को राज्यसभा में राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं। दोस्तों अब देखेंगे जो नेक्स्ट दिया है ऑप्शन, दो दिया है। लोकसभा में, लोकसभा में आपको लोकसभा में दो को मनोनीत करते हैं राष्ट्रपति। उसके बाद होता है कि टोटल जब क्वेश्चन पूछेंगे राज्यसभा और लोकसभा में राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत सदस्यों को, राज्यसभा और लोकसभा दोनों में जब रहेगा तो इसका होगा चौदह। यदि नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यदि उपराष्ट्रपति दोनों पद खाली हो तो राष्ट्रपति शासन पद कौन संभालेगा? तो तेरह का आपका क्या हो जाएगा? सी, मुख्य न्यायाधीश। मुख्य न्यायाधीश जो है वो उपराष्ट्रपति दोनों पद खाली हो राष्ट्रपति शासन पद कौन संभालेगा? माने राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति दोनों का पद खाली हो तो कौन संभालेगा? तो मुख्य न्यायाधीश। अब जानते हैं थोड़ा सा मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है। क्वेश्चन यहाँ पे बन जाएगा, मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है। मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति। अब फिर देखेंगे क्या स्पीकर दिया है, तो आप यहाँ पर क्वेश्चन बनता है भारत की प्रथम महिला स्पीकर कौन थी? तो क्या हो जाएगा? मीरा कुमार। भारत की प्रथम महिला स्पीकर कौन थी? तो मीरा कुमार, मीरा कुमार। नेक्स्ट देखेंगे, जो ऑप्शन दिया है प्रधानमंत्री, फिर यहाँ प्रधानमंत्री अनुच्छेद पचहत्तर के अनुसार भारत का एक प्रधानमंत्री होगा। अब राज्यपाल दिया है तो दोस्तों देखते हैं आप नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखते हैं दोस्तों ये क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है? तो अभी आप ऑप्शन देख रहे हैं। तो दोस्तों क्या होगा इसका आंसर? तो इसका क्या होगा, चौदह का आपका हो जाएगा सी, राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है अनुच्छेद तीन सौ छप्पन। दोस्तों अभी भी मेरे पास ऑप्शन है तीन सौ बावन। तीन सौ बावन में क्या होता है, बाह्य आक्रमण होता है जब, माने जब युद्ध होता है, या युद्ध लिखिए, बारह आक्रमण या युद्ध जब होता है तो क्या होता है अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत जो एक होता है क्या, अनुच्छेद तीन सौ बावन हुआ। तीन सौ साठ में क्या होता है, अनुच्छेद तीन सौ साठ में क्या होता है, तीन सौ साठ में क्या होता है, वित्तीय आपात, माने जब देश में मुद्रा उद्रा का जब कुछ दिक्कत होगा तो वहाँ वित्तीय आपात होगा। देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो पंद्रह का आपका आंसर आप देख बताइए दोस्तों। तो भारत में मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? पंद्रह का दो हो जाएगा कौन? तो राष्ट्रपति। अब दोस्तों फिर यहाँ प्रधानमंत्री के बारे में बात, लोकसभा स्पीकर ये कौन है? प्रथम मीरा कुमार। राज्यों के मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, राज्यपाल। राज्यपाल। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्यरात्रि सूर्य का देश किसे कहा जाता है? आपका सोलह का क्या हो जाएगा? तो बी, मध्यरात्रि सूर्य का देश किसको कहा जाता है? नॉर्वे को। दोस्तों सभी क्वेश्चन वीवीआई है जो बहुत सारे एग्जामों में पूछे हुए है प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन। तो दोस्तों आप जरूर पढ़ें, एक से दो बार इस वीडियो को देखें और वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक करें, कमेंट करें। तो देखते हैं और जो ऑप्शन, जापान, जापान की संसद का क्या नाम है? जापान की संसद का क्या नाम है? तो डायट। ये क्वेश्चन आता है, डायट कहाँ की संसद का नाम है? तो क्या होगा, जापान। अब आयरलैंड, ऑप्शन देखते हैं नेक्स्ट, आयरलैंड। आयरलैंड की संसद का क्या नाम है? तो डेल आयरन। क्या होगा? डेल आयरन, डेल आयरन होगा। उसके बाद है क्या, मलेशिया के क्या होगा, दीवान निगारा। क्या होगा मलेशिया की संसद का नाम? दीवान निगारा। दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का सबसे महा, बड़ा महाद्वीप कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो आपको सत्रह का सी है, ये आपको आंसर मालूम होगा दोस्तों। सत्रह का आपका क्या हो जाएगा, सी, एशिया। अब आइए देखते हैं अफ्रीका, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया के बारे में कुछ और जानकारी जानते हैं। दूसरा बड़ा महाद्वीप कौन है?
तो आपका अफ्रीका। सबसे छोटा क्या है? सबसे छोटा जो है वो ऑस्ट्रेलिया है, सबसे छोटा ऑस्ट्रेलिया है। अब दूसरे स्थान पर कौन आता है? अफ्रीका। उसके बाद जानते हैं अफ्रीका के बारे में। अफ्रीका सबसे बड़ा, यहाँ से क्या होती है? अफ्रीका से तीनों रेखाएं गुजरती हैं। अफ्रीका से तीनों रेखाएं गुजरती है तो आता है कि किस महाद्वीप से तीनों रेखाएं होकर गुजरती है? कर्क रेखा, मकर और विषुवत। तीनों रेखाएं किस महाद्वीप से होकर गुजरती है? तो अफ्रीका से। अब आइए यूरोप। यूरोप में कितने देश है आपका? यूरोप में छियालीस देश है। यूरोप में कितने देश है? छियालीस। यूरोप को में कितने देश है? छियालीस। यूरोप को प्रायद्वीपों का द्वीप क्वेश्चन आ सकता है। प्रायद्वीपों का द्वीप किसे कहा जाता है? प्रायद्वीपों का द्वीप, प्रायद्वीपों का द्वीप किसे कहा जाता है? तो यूरोप को। अब ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया सबसे छोटा जो है ये है, उसके इसमें कितने देश है? तो ऑस्ट्रेलिया में बाईस देश है। और यहाँ की एक दो चीज़ें प्रसिद्ध है। यहाँ की जो सोने की खान है उनका कालगुली, कालगुली जो सोने की खान है कालगुली, और, और एक होता है कालगुड्डी, कल कुलगाडी, जो सोने की खान है विश्व प्रसिद्ध खान है, पूछ सकता है दोस्तों। अब देखते हैं थाईलैंड की राजधानी है, थाईलैंड की राजधानी कहाँ है? तो थाईलैंड अठारह का आपके क्या हो जाएगा? अठारह के क्या होगा? चार होगा। थाईलैंड की राजधानी कहाँ है? तो बैंकॉक। अब देखते हैं जनेवा, जनेवा में क्या है? अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ का मुख्यालय पूछेगा। आईएलओ का मुख्यालय कहाँ है? तो आपका क्या होगा? जनेवा। अब देखिए जानते हैं लंदन के बारे में। तो द टाइम्स अखबार का प्रकाशन कहाँ होता है? The Times, the Times, the Times अखबार का प्रकाशन कहाँ होता है? तो लंदन। अब <coughs> देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ईरान की राजधानी कहाँ है? दोस्तों ईरान की राजधानी कहाँ है? ईरान की राजधानी कहाँ है? आप कमेंट बॉक्स में जरूर आंसर करिएगा। तो ईरान की राजधानी कहाँ है? तो तेहरान। ईरान की राजधानी कहाँ है? तेहरान। अब देखिए पेरिस, पेरिस किस नदी के किनारे है? तो पेरिस सीन नदी के किनारे स्थित है। अब काबुल किसकी राजधानी है? तो अफगानिस्तान, अफगानिस्तान।
की राजधानी है। अब है थिम्पू, भूटान की राजधानी कहाँ है? तो थिम्पू, भूटान की राजधानी थिम्पू। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, सऊदी अरब सऊदी अरब की मुद्रा क्या है? तो दोस्तों सऊदी अरब की मुद्रा क्या है? सऊदी अरब की मुद्रा क्या है दोस्तों? आप जरूर कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करिए। सऊदी अरब की मुद्रा क्या है इनमें से बताइए। रियाल, सऊदी अरब की मुद्रा क्या है? तो आपका रियाल हो जाएगा। सऊदी अरब की मुद्रा क्या है? तो रियाल। तो देखते हैं और जो ऑप्शन है क्या, दिनार। दिनार कहाँ की मुद्रा है? तो दिनार जो है कहाँ की है? ये अल्जीरिया की है। दिनार कहाँ के है? अल्जीरिया, अल्जीरिया की है। अब अब है क्या, रियाल। रियाल कहाँ की मुद्रा है? तो रियाल लीरा, लीरा कहाँ की मुद्रा है? लीरा। रियाल तो सऊदी अरब की मुद्रा है, लीरा। उसके बारे में आप हमको कमेंट बॉक्स में ज़रूर आप टाइप करिएगा, तब उसको कमेंट बॉक्स में मैं इसका मुद्रा बता दूंगा, लीरा कहाँ की मुद्रा है। तो दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये वन लाइनर क्वेश्चन है, इसमें देखते हैं कुछ साइंस से क्वेश्चन है। रासायनिक परिवर्तन किस अवस्थाओं में भाग नहीं लेता? जब वायु में मैग्नीशियम की पट्टी जलती है, ये एक नंबर ऑप्शन है। दूध दही में बदलता है, लाल तृप्त प्लेटिनियम तार से प्रकाश निकलता है, लोहे का वायु के साथ क्रिया करके जंग लगता है। तो दोस्तों क्या होगा, इक्कीस का आपका क्या हो जाएगा, सी नंबर, लाल तृप्त प्लेटिनियम तार से प्रकाश निकलता है। देखते हैं आप नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें कौन सा रासायनिक परिवर्तन नहीं है? लोहे पर जंग जंग लगना, कार्बन डाइऑक्साइड द्वारा चूने के पानी को दूधिया करना, प्रकाश में सिल्वर क्लोराइड को गहरा करना, प्लेटिनियम तार का चमक वाली बुंस ज्वाला में जलना। तो दोस्तों बाईस का आंसर क्या हो जाएगा? कौन सा रासायनिक परिवर्तन नहीं है, यानी कि भौतिक परिवर्तन है, तो क्या हो जाएगा? प्लेटिनियम तार का चमक वाली बुनसन ज्वाला में जलना। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, रासायनिक परिवर्तन तब नहीं होता जब लोहे पर जंग लगता है, दो नंबर चूने का पानी दूधिया होता है, गैस जलती है, पानी उबलता है। तो दोस्तों इसका आंसर क्या होगा? तो तेईस के क्या हो जाएगा, चार, पानी उबलता है।
पानी उबलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन सा रासायनिक परिवर्तन नहीं है? रासायनिक परिवर्तन नहीं, इसका मतलब क्या होगा? भौतिक परिवर्तन होगा। मोम का पिघलना, मृत जानवरों का अपघटन, भोजन का पचना, फलों का पकना। तो आप आंसर बताइए दोस्तों, मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर आंसर दीजिए। तो 24 का एक हो जाएगा। मोम का क्या होगा? पिघलना। मोम पिघलेगा तो क्या होगा? खत्म हो जाएगा। तो क्या होगा? रासायनिक परिवर्तन है, ये भौतिक परिवर्तन हो जाएगा। दोस्तों देखते हैं आज का नेक्स्ट क्वेश्चन और अंतिम क्वेश्चन है। दोस्तों ये मेरा वीडियो पसंद है तो ज़रूर शेयर करें। निम्नलिखित भट्टियों में से किस भट्टी से सबसे अधिक ताप उत्पन्न किया जाता है? 25 का क्या हो जाएगा? देखिए आंसर आप ऑप्शन चार देख रहे हैं, परावर्तनी भट्टी, बत्तिया भट्टी, विद्युत भट्टी, मफल भट्टी। तो दोस्तों इसका आंसर क्या होगा? तो विद्युत भट्टी। तो दोस्तों ये मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें, आप मेरे इस वीडियो को शेयर करें। जय हिंद, जय भारत माता, भारत माता की जय।